नमस्कार सभी दोस्तों को, SmArt_Gk_global में आप सबों का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के बारे में। इसमें कुछ वैकेंसी निकल करके आ रहे हैं जिनका ऑनलाइन होना है और इनके बारे में कितना क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या-क्या एक्सपीरियंस चाहिए, कितना एज क्राइटेरिया रहने वाला है और कैसे फॉर्म को फिलअप किया जाने वाला है और एससी, एसटी या ओबीसी को क्या एज में छूट मिलेगा, इसके बारे में हम आप लोगों को डिटेल्स बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर मेरा video आप लोगों को पसंद लगेगा तो ही मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नहीं तो नहीं करिएगा। इससे पहले दोस्तों आप लोग video देख लें। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करता हूँ video आप लोगों के लिए। तो देखिए, बीएसएफ जो है लेटेस्ट अपकमिंग रिक्रूटमेंट 2023 अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म 2023 में अप्लाई होने वाला है बीएसएफ का, उसके बारे में चर्चा है। तो चलिए दिखा देते हैं कब इनका डेट होने वाला है और क्या डेट रहेगा। लोग देख सकते हैं दोस्तों, देखिए एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो गया है और पोस्ट वाइज नीचे दिया हुआ है, लास्ट डेट और फर्स्ट डेट क्या होने वाला है। और जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को एक सौ रुपया एप्लीकेशन फ़ी लगेगा और एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए जीरो रुपया एग्ज़ाम फ़ी लगेगा, एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। और ऑल कैटेगरीज फीमेल यानी महिला के लिए कोई रुपया नहीं लगेगा, यानी जीरो रुपया लगेगा।
तो चलिए दोस्तों, हम आप लोगों को दिखा देते हैं किनका कितना पोस्ट रहने वाला है। तो आप लोग देख सकते हैं इंस्पेक्टर जो है और एसआई वर्क जो है जेई या एसआई इलेक्ट्रिकल में कुल तेईस पद हैं जो ग्रुप बी के अंतर्गत आते हैं और इनका लास्ट डेट चौदह तीन यानी चौदह मार्च 2023 है। और ग्रुप सी का जो है इंजीनियरिंग में आते हैं, इसमें ASI DM grade three grade three H यानी हेड कांस्टेबल पंप ऑपरेटर, इसमें कुल पदों की संख्या चालीस है और इनका चौदह मार्च लास्ट डेट है। तो इसी तरह है दोस्तों, तो आप लोगों को और आगे दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं डिटेल्स जानने के लिए और तो आप लोग देख सकते हैं मेल और फीमेल जो है, जो भी इंडियन से बिलोंग करते हैं, यानी जो भारत भारत से बिलोंग करते हैं, जो भारत में रहते हैं, उनके लिए है। और टोटल पदों की संख्या यानी टोटल वैकेंसी जो है बारह सौ चौरासी है। इसमें से बारह सौ बीस वैकेंसी फॉर मेल कैंडिडेट यानी बारह सौ बीस वैकेंसी जो है पुरुष के लिए हैं, पुरुष अभ्यर्थी के लिए हैं और चौंसठ वैकेंसी जो है ये महिला अभ्यर्थी के लिए हैं। और इसमें मैट्रिक्स लेवल जो है आपका थ्री रहेगा, यानी थर्ड ग्रेड में रहेगा। पे स्केल आप लोगों का देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपया रहने वाला है। और ये सेंट्रल गवर्नमेंट का नौकरी है दोस्तों, यानी भारत सरकार की नौकरी है, केंद्र सरकार की नौकरी है। तो आप लोग पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज सीट को देख सकते हैं। तो मैं एक बार दिखाने का कोशिश करूंगा। जैसे कांस्टेबल जो है कॉबलर का, इनका कुल पदों की संख्या बात कर लें तो बाईस हैं और कांस्टेबल टेलर जो हैं इनका बारह हैं।
कांस्टेबल कुक के लिए सबसे अधिक पद की संख्या जो है चार सौ छप्पन है। कांस्टेबल वाटर कैरियर के लिए यानी जलवाहक के लिए दो सौ अस्सी हैं। और इसमें से आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, हम आप लोगों को आश्वस्त यानी क्लियर कर देना चाहता हूं कि general, EWS, OBC, SC, ST ये सभी पदों को मिलाकर के जोड़ा गया है। तो आप लोग नोटिफिकेशन में क्लियर करके देख सकते हैं। और मैं कुल पदों की बात कर देता हूं कि आप लोग देख सकते हैं जोड़ के सभी मिला के बारह सौ बीस पद मेल कैंडिडेट्स के लिए है। और हम लोग फीमेल की बात अगर करें तो general, EWS, OBC, SC, ST और ये सभी पदों को मिला करके दोस्तों कुल पदों की हम लोग बात कर लें तो चौंसठ है। और हाँ देखिए दोस्तों, एक चीज़ क्लियर कर दिया गया है कि आप लोगों का जो भी है एप्लीकेशन ऑनलाइन मोड में होगा, यानी केवल ही केवल ऑनलाइन होना है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रख लीजिए। देखिए कह रहा है दोस्तों वैकेंसी जो है वो चेंज हो सकता है, इसका सब्जेक्ट यानी मैटर, और इसमें सीटों की संख्या जो है बढ़ सकता है और घट भी सकता है। जो बीएसएफ चाहेगा वही होगा। और हम लोग बात कर लें तो लास्ट डेट एक्सेप्शन जो है तीस दिन का दिया हुआ है, जो बीएसएफ वेबसाइट पर दे दिया गया है। आगे हम लोग बात कर लें तो एज कैटेगरी में जैसे अठारह से पच्चीस साल जनरल के लिए होगा और एससी, एसटी, ओबीसी को जो है केंद्र सरकार के अनुसार जो भी छूट मिलता है वो एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
तो आप लोगों की हम बात कर लें कि एजुकेशनल एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाला है। तो अगर हम ट्रेड्स की बात बात कर लें तो कांस्टेबल कॉबलर, कांस्टेबल टेलर और कांस्टेबल वाशरमैन, कांस्टेबल बार्बर और कांस्टेबल स्वीपर, इनके लिए जो है मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट चाहिए, यानी मैट्रिक का मार्कशीट आप लोगों के पास है तो चलेगा। Must be proficient in respective trade, और आप लोगों के लिए जिस भी ट्रेड से आप लोग हैं उनका सर्टिफिकेट चाहिए। और must qualify trade test in the respective trade conduct by recruitment board. तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ट्रेड ज़रूरी है। दो नंबर में कहा गया है दोस्तों कि ट्रेड जो है कांस्टेबल कुक के लिए और वाटर कैरियर और वाटर के लिए इसमें आप लोग का मैट्रिक जो है होना अनिवार्य है। और national skill qualification framework N S Q F जो है level one course in food production और kitchen from national skill development corporation और from institute recognition by national skill development corporation से जो भी हैं उनके लिए चलेगा। Multi skilled candidates will be given preference जो दिया गया है आप लोग देख सकते हैं। अब हम लोग बात कर लें दोस्तों, क्या फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होने वाला है, तो आप लोग क्लियर हो जाइए। फॉर ऑल कैंडिडेट्स, जो भी कैंडिडेट्स हैं सभी के लिए मेंशन किया हुआ है। तो हाइट जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, चेस्ट की बात कर लें तो पचहत्तर से अस्सी मेल के लिए, और फीमेल के लिए हाइट एक सौ पचपन सेंटीमीटर, और चेस्ट इसका नॉट एप्लीकेबल यानी नहीं मापा जाएगा। अगर रिलैक्सेशन यानी हाइट में छूट की बात कर लें तो एसटी से जो भी आते हैं उनको 160 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, 75 से 80 चेस्ट चाहिए और फीमेल में जो एसटी से आते हैं उनको 148 सेंटीमीटर चाहिए, जबकि सीना का माप नहीं होगा। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसमें आगे और नहीं करते हुए हम आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि और डिटेल्स अगला video में आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे। अगर मेरा video आप लोगों को पसंद हुआ हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में। धन्यवाद।